Hello friends, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा नौ विज्ञान विषय की सीरीज में आज हम शुरू कर रहे हैं आपका अध्याय नंबर सात, जिसका नाम है जीवों में विविधता। हमने आपकी नई कार्यपुस्तिका के अनुसार या नई बुक के अनुसार आपके अध्याय एक से लेकर छह तक की संपूर्ण व्याख्या, उनके पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न और अभ्यास के समस्त प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। आज हमारा अध्याय सात जीवों में विविधता, इसका पार्ट वन है, जिसके अंदर हम सीखेंगे जीवों का वर्गीकरण यानी वर्गीकरण का फायदे क्या हैं और जीवों को किन अलग अलग कैटेगरी के अंदर वर्गीकृत किया गया है। चैप्टर काफी बड़ा है तो चैप्टर को हम दो से तीन पार्ट के अंदर बहुत अच्छे से कवर करेंगे। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, हम बात कर रहे हैं सबसे पहले सामान्य परिचय की। किसकी बात कर रहे हैं? सामान्य परिचय की। तो देखें जीवों में विविधता का आखिर मतलब क्या है। हम प्रकृति के अंदर हमारे चारों ओर हजारों अलग अलग तरह के जीव जंतु देखते हैं, चाहे वो शेर हो, मेंढक हो, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हो, बड़ी से बड़ी व्हेल मछली हो, छोटे छोटे वृक्ष या पादप हो, या बड़े बड़े ताड़ के वृक्ष हो। हम अपने वायुमंडल में, हमारे पर्यावरण में हजारों लाखों अलग अलग तरह के विविधता वाले जीव जंतु, पेड़ पौधे, सूक्ष्म जीवों को देखा करते हैं। तो देखें जीवों में विविधता का मतलब क्या है। तो सभी जीवधारी किसी न किसी रूप में एक दूसरे से क्या है, भिन्न है, अलग है। इस पृथ्वी पर रहने वाले जितने भी जीव हैं, इस पृथ्वी पर रहने वाले जितने भी जीव हैं, जितने भी जीवधारी हैं, वो सब किसी न किसी रूप में एक दूसरे से क्या है, अलग है। उनमें कुछ न कुछ अंतर देखने को मिलता है। कोई आवास के आधार पर, आवास मतलब रहने की जगह के आधार पर, तो कोई आकृति के आधार पर, यानी जो जीव है वो एक दूसरे से अलग अलग गुणों के आधार पर, कोई आवास के आधार पर, कोई आकृति के आधार पर। जैसे आकृति के आधार पर एक अति सूक्ष्म बैक्टीरिया और दूसरी ओर एक तीस मीटर लंबे व्हेल या विशाल वृक्ष जीवन काल के आधार पर क्या होते हैं, अलग होते हैं। आकार के आधार पर एक होता है बिल्कुल छोटा सा सूक्ष्म बैक्टीरिया और एक होती है आपकी लगभग तीस मीटर लंबी व्हेल मछली। वही बात करूं जीवन काल के आधार पर, तो कुछ जीवों का जीवन काल मात्र कुछ सेकंड्स या मिनटों का होता है, वही कुछ वृक्षों का जीवन काल हजारों वर्षों का होता है। इसके अलावा ऊर्जा ग्रहण करने की विधि के आधार पर और किसमें विभिन्नता देखने को मिलती है, ऊर्जा ग्रहण करने की विधि के आधार पर जीवों के अंदर क्या पाई जाती है, भिन्नता पाई जाती है। और जीवों में पाई जाने वाली इन्हीं विभिन्नताओं को हम क्या कहते हैं, विविधता कहते हैं।
यानी यहाँ पर हमने क्या देखा कि जो जीवधारी हैं वो किसी न किसी रूप में एक दूसरे से अलग है, चाहे वो आवास के आधार पर हो, किसके आधार पर, चाहे वो आवास के आधार पर यानी रहने के स्थान पर आधार पर, या फिर आकार के आधार पर हो सकते हैं अलग अलग, या फिर उनके जीवन काल के आधार पर अलग अलग हो सकते हैं, या फिर उनके द्वारा ऊर्जा ग्रहण करने के जो तरीका है या जो भोजन ग्रहण करने का तरीका है उसके आधार पर उनमें विभिन्नताएं पाई जाती है। तो जीवों में पाई जाने वाली जो ये विभिन्नता है इसी को प्यारे बच्चों हम विविधता कहते हैं। क्या कहते हैं? विविधता कहते हैं। आगे बात करें हम, आगे देखो, जैव विविधता से तात्पर्य विभिन्न जीव रूपों में पाई जाने वाली विविधता से ही है। यानी जैव विविधता शब्द का वास्तव में जो मतलब है वो यही मतलब है कि जीवों के अंदर अलग अलग रूपों में जो हमें विभिन्नता, जो हमें अंतर देखने को मिलता है वही जैव विविधता है। कि एक छोटे से एरिया में भी, एक छोटे से एरिया यानी कि क्षेत्र में भी हमें अलग अलग तरह की सैकड़ों जीव जंतु, पेड़ पादप, पौधे देखने को मिलते हैं। तो ये जो पाई जाने वाली विविधता है यही जैव विविधता कही जाती है। यह शब्द किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले विभिन्न जीव रूपों की ओर इंगित करता है। यानी जैव विविधता शब्द हमें यह बताता है कि किसी एक विशेष क्षेत्र में जीवों की जो अलग अलग प्रजातियां, जीवों की जो अलग अलग विभिन्नता देखने को मिलती है वही जैव विविधता है। वही क्या है? वही आपकी जैव विविधता है। ये विभिन्न जीव न सिर्फ एक समान पर्यावरण में रहते हैं बल्कि एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं। आगे क्या कह रहा है कि जो ये जो जीव हैं, जो अलग अलग जीव हैं, वो केवल एक साथ एक पर्यावरण में ही नहीं रहते बल्कि एक दूसरे को किसी न किसी तरीके से, चाहे वो प्रत्यक्ष तरीके से या अप्रत्यक्ष तरीके से, चाहे वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं। आगे लिखा हुआ है कि इसके परिणाम स्वरूप ही इसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रजातियों का स्थायी समुदाय अस्तित्व में आता है। यानी कि एक पर्यावरण के अंदर एक पर्यावरण के अंदर हजारों की संख्या में, सैकड़ों की संख्या में जीव क्या रहते हैं, एक दूसरे के साथ रहते हैं और वो एक दूसरे को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। और इसकी वजह से ही अलग अलग प्रजातियों का स्थायी समुदाय क्या होता है, स्थायी समुदाय अस्तित्व के अंदर आता है। क्योंकि सभी जीव एक दूसरे पर किसी न किसी तरीके से निर्भर हैं, चाहे वो प्रत्यक्ष हो चाहे वो अप्रत्यक्ष हो। आगे बात करूं मैं तो वर्गीकरण का लाभ क्या है, यानी वर्गीकरण जरूरी क्यों है, ये हमारे लिए आवश्यक क्यों है। तो देखें, जीवों के जैव विकास का अध्ययन करने में हमें क्या होती है, आसानी होती है। जब हम वर्गीकरण पढ़ते हैं तो हमें जीवों का जैव विकास कैसे हुआ है, एक स्पेसिफिक प्रजाति कैसे विकसित हुई है धीरे धीरे, उसका हमें अध्ययन करने में आसानी मिलती है कि उस जीव या उस प्रजाति का अस्तित्व कैसे धरती पर आया है, तो हमें अध्ययन करने में आसानी होती है। दूसरा, जीवों के विशेष लक्षणों को समझने में भी हमें आसानी हो जाती है। वर्गीकरण से हमें अलग अलग समूह में जो हमने वर्गीकरण किया है उसके आधार पर हम अलग अलग भागों के जीवों के जो लक्षण हैं उन लक्षणों को भी आसानी से समझ सकते हैं। फिर इससे जीवों को पहचानने में भी हमें क्या मिलती है, मदद मिलती है कि कौन सा जीव किस श्रेणी का है या किस कैटेगरी का है। ये हमें तभी आसानी होती है पहचानने में जब उनका हम एक प्रॉपर वर्गीकरण कर देते हैं। फिर विभिन्न जीवों के समूहों के बीच में संबंध को स्थापित करने में भी मदद मिलती है। इस वर्गीकरण से हम ये समझ सकते हैं कि एक श्रेणी के जीव दूसरी श्रेणी के जीवों से किस प्रकार आपस में संबंधित है, क्या वो एक दूसरे से डायरेक्टली डिपेंडेंट है या इनडायरेक्टली वो एक दूसरे पर निर्भर है। यानी अलग अलग प्रजाति या अलग अलग श्रेणी के जो जीव हैं उनके बीच में आपस में संबंध क्या है, रिश्ता क्या है, उसको भी हम आसानी से समझ सकते हैं। ठीक है, अगला, एक जीव के अध्ययन करने से उस समूह के सभी जीवों के बारे में पता लग जाता है। जब हम जीवों को अलग अलग कैटेगरी के अंदर बांट देते हैं तो किसी एक जीव के अध्ययन से हमें उस श्रेणी में आने वाले सभी जीवों के बारे में लगभग पूरी जानकारी पता लग जाती है। तो ये वर्गीकरण के क्या है, लाभ है, काफी महत्वपूर्ण है। परीक्षा में कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि जीवों के वर्गीकरण का लाभ क्या है, इस पर आपको लिखना है। तो हमें एक तो जीवों के जैव विकास का अध्ययन करने में आसानी होती है, जीवों के विशेष लक्षणों को समझने में आसानी होती है, अलग अलग जीवों को पहचानने में कि कौन सा जीव किस श्रेणी का है ये जानने में हमें आसानी होती है, अलग अलग जीवों के समूहों के बीच में यदि कोई संबंध है तो उस संबंध को जानने में हमें आसानी मिलती है या हमें मदद मिलती है। और एक जीव के अध्ययन करने से, यानी किसी एक स्पेसिफिक श्रेणी का अध्ययन करने से उस श्रेणी के अंदर जितने भी जीव आते हैं उन सभी के जीवों के बारे में हमें आसानी से पता लग जाता है। तो ये सब वर्गीकरण के क्या है, लाभ हैं। आगे बात करूं वर्गीकरण का आधार क्या है, आखिर हम जो ये वर्गीकरण कर रहे हैं ये किस आधार पर हम वर्गीकरण कर रहे हैं, तो उसका बेस क्या है, आधार क्या है। तो देखें, जीवों में उपस्थित जीवों में उपस्थित उनकी समानताओं के आधार पर, जीवों में अलग अलग जीवों के अंदर क्या क्या समानताएं मौजूद हैं, उनमें कॉमन चीज क्या है, उनमें कॉमन चीज क्या है, उसके आधार पर एक समूह बनाया गया है और विभिन्नताओं के आधार पर उन्हें अलग रखा गया है। यानी कि हम क्या करेंगे, अलग अलग जीवों के अंदर क्या कॉमन गुण है और क्या उनके अंदर डिफरेंस है, क्या तो कॉमन गुण है यानी क्या तो समानता है और क्या उनके अंदर डिफरेंस है, इसके आधार पर हम क्या करेंगे, अलग अलग जीवों का ग्रुप बनाएंगे, समूह बनाएंगे कि भाई एक जैसे गुण वाले जीव कौन से हैं और अलग अलग गुणों वाले जीव कौन से हैं। पहला आधार तो ये है कि जीवों में मौजूद समानता क्या है और उनमें अंतर क्या है, विभिन्नता क्या है। ये पहला तरीका है कि जीवों में मौजूद समानता और विभिन्नताओं के आधार पर, पहला तरीका तो ये है। दूसरा, जीवों के वर्गीकरण का सबसे पहला आधारभूत लक्षण जीवों की कोशिकीय संरचना और कार्य। सबसे महत्वपूर्ण तरीका या जो लक्षण है वो कौन सा है? जीवों के शरीर की कोशिकीय संरचना कैसी है और उनका कार्य क्या है। जीवों के शरीर की कोशिकीय संरचना और कार्य के आधार पर भी हम जीवों का वर्गीकरण कर सकते हैं। आगे उसके बाद हम एक कोशिकीय जीवों को, बहुकोशिकीय जीवों को, यानी कोशिका की संख्या के आधार पर कि किसी जीव में एक कोशिका है या एक से ज्यादा कोशिका है, इसके आधार पर भी वर्गीकरण कर सकते हैं। इसके बाद हम कोशिका भित्ति वाले जीव और कोशिका भित्ति रहित वाले जीव, यानी ऐसे जीव जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है उनको हम अलग कैटेगरी में रख सकते हैं, और ऐसे जीव जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती ऐसे जीवों को हम अलग रख सकते हैं। इसके अलावा प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव और प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले जीव को हम अलग अलग कैटेगरी के अंदर रख सकते हैं। तो यानी जीवों के वर्गीकरण के अलग अलग आधार हो सकते हैं। पहला आधार हमने क्या देखा कि जीवों के अंदर समानता और विभिन्नता, उसके आधार पर हम वर्गीकरण कर सकते हैं। दूसरा तरीका देखा हमने जीवों की शारीरिक या कोशिकीय संरचना और उनके कार्य। तीसरा तरीका कोशिका की संख्या के आधार पर कि वो एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय है। अगला तरीका कोशिका भित्ति के आधार पर कि उसमें कोशिका भित्ति मौजूद है या उसमें कोशिका भित्ति मौजूद नहीं है। अगला तरीका प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव और प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले जीव। इन अलग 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 तरीकों को अथवा आधार के बेस पर हम क्या कर सकते हैं, जीवों का वर्गीकरण कर सकते हैं। ठीक है, आगे बात करूं मैं वर्गीकरण और जैव विकास कि वर्गीकरण और जैव विकास आपस में एक दूसरे से कैसे संबंधित है या कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है। तो सभी जीवधारियों को उनकी शारीरिक संरचना और कार्य के आधार पर पहचाना जाता है। यानी वर्गीकरण जो किया गया है उसका जो सबसे मूलभूत जो आधार है वो क्या है, जीवों की शारीरिक संरचना और उनके कार्य। जनरली हम इसी आधार पर जीवों का वर्गीकरण करते हैं। तो शारीरिक बनावट के अंदर यदि यानी शारीरिक संरचना की बात करो तो शारीरिक बनावट में कुछ लक्षण अन्य लक्षणों की तुलना में ज्यादा परिवर्तन लाते हैं।
शारीरिक बनावट के आधार पर अगर बात करें तो कुछ लक्षण ऐसे होते हैं जो जीवों के अंदर बहुत ज्यादा डिफरेंस पैदा कर देते हैं। इसमें समय की भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यानी कि समय भी इसमें एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। अतः जब कोई शारीरिक बनावट अस्तित्व में आती है तो शरीर में बाद में होने वाले कई परिवर्तनों को वो क्या करती है, प्रभावित करती है। जब शारीरिक बनावट, जो शरीर की संरचना है, उसमें जब कोई बदलाव आता है तो वो समय के साथ साथ शरीर में होने वाले कई सारे परिवर्तनों को क्या करती है, प्रभावित करती है। कौन? शारीरिक संरचना। मूल लक्षण, देखो मूल लक्षण क्या है, तो शरीर की बनावट के दौरान वे लक्षण जो सबसे पहले दिखाई देते हैं उन्हें मूल लक्षण के रूप में जाना जाता है। मूल लक्षण क्या है? तो शरीर की बनावट के रूप में जो लक्षण सबसे पहले दिखाई देते हैं उन्हें हम मूल लक्षण के रूप में जानते हैं। ठीक, आगे बात करूं मैं जैव विकास। तो अब तक जीवों में जो भी निरंतर परिवर्तन हुए हैं वे सभी परिवर्तन उस प्रक्रिया के कारण हुए हैं जो उनके बेहतर जीवन के लिए आवश्यक थे। इसके कहने का मतलब क्या है? इसके कहने का मतलब यह है कि जीवों के बेहतर जीवन यापन के लिए उनमें जो भी परिवर्तन होने चाहिए थे वही परिवर्तन प्रकृति के अनुसार हुए हैं। जैव विकास का मतलब क्या है? जैव विकास का मतलब यहां पर यह कह रहा है कि अभी तक जीवों के अंदर आपको जो भी परिवर्तन देखने को मिले हैं, जैसे मानव है, मानव का प्रारंभिक रूप क्या था? बंदर या चिंपांजी का था। धीरे धीरे उसमें विकास हुआ और आज एक उन्नत जीव के रूप में मनुष्य आपके सामने है। तो जैव विकास का मतलब ही यही है कि अभी तक जीवों के अंदर जो भी लगातार परिवर्तन हुए हैं वो इसलिए हुए हैं ताकि जीव बेहतर जीवन यापन कर सके, या किसी भी जीव के बेहतर जीवन यापन के लिए उसमें जो भी परिवर्तन होने जरूरी थे वही परिवर्तन हुए हैं। और जीवों में ये जो परिवर्तन हुए हैं यही जैव विकास कहलाता है। जीवों के अंदर बेहतर जीवन यापन के लिए जो परिवर्तन होने जरूरी थे वही परिवर्तन हुए हैं, और जीवों में होने वाले ये परिवर्तन ही क्या कहलाते हैं? जैव विकास कहलाते हैं। जैव विकास की अवधारणा क्या है? तो जीवों में समय समय पर जो उनके बेहतर जीवन यापन के लिए जो परिवर्तन होते हैं, जिसके कारण कोई जीव नई परिस्थिति में अपनी उत्तरजीविता को बनाए रखता है, यही जैव विकास है। जीवों के अंदर समय समय पर प्रकृति में होने वाले परिवर्तन के अनुसार अपने जीवन को बनाए रखने के लिए जो परिवर्तन होते हैं ताकि वो जीव उस परिवर्तनशील होती हुई दुनिया में, उस नई परिस्थिति में अपने अस्तित्व को, अपनी उत्तरजीविता को बनाए रखे, यही क्या है? यही जैव विकास है। क्योंकि यदि जीवों के अंदर, जीवों के शरीर में परिवर्तन नहीं होगा तो वो बदलती हुई प्रकृति के अनुसार अपने आप को क्या नहीं कर पाएगा, ढाल नहीं पाएगा और अपनी उत्तरजीविता वो नहीं बना पाएगा। ऐसी स्थिति में उसका जो अस्तित्व है वो क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। जैसे डायनासोर गायब हो गए, इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि जो डायनासोर हैं वो बदलती हुई प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढाल नहीं पाए, यानी उनमें बदलती हुई प्रकृति के अनुसार जैव विकास नहीं हो पाया, इसी वजह से उनका अस्तित्व समाप्त हो गया। यदि वो बदलती हुई प्रकृति के अनुसार या बदलती हुई परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल पाते तो वो कभी भी अपने अस्तित्व को समाप्त नहीं कर पाते, उनकी उत्तरजीविता बनी रहती। लेकिन जो जीव समय के साथ विलुप्त हो गए उसका मतलब उनमें पर्याप्त जैव विकास नहीं हुआ। वो समय के अनुसार जो परिवर्तन हो रहे थे उन परिवर्तनों के अनुसार अपने आप को ढाल नहीं पाए और इसी वजह से वो क्या हो गए, विलुप्त हो गए। आगे बात करूं जैव विकास की, इस अवधारणा को सबसे पहले चार्ल्स डार्विन ने अठारह सौ उनसठ में अपनी पुस्तक the origin of species में दिया। ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जैव विकास की अवधारणा का सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था? तो चार्ल्स डार्विन ने दिया था। किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने। कब दिया था? अठारह सौ उनसठ में। उनकी पुस्तक का नाम क्या है? The origin of species. क्या नाम है? The origin of species. बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में बार बार पूछा जाता है कि जैव विकास की अवधारणा को सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था? तो चार्ल्स डार्विन ने। कब किया था? अठारह सौ उनसठ में। किसमें किया? उनकी पुस्तक में। पुस्तक का नाम the origin of species. आगे बढ़े, जैव विकास की अवधारणा के अनुसार जीवों के प्रकार। जैव विकास की अवधारणा जो कि चार्ल्स डार्विन के द्वारा दी गई थी, उसके आधार पर जीवों के प्रकार कौन कौन से हैं? पहला है आदिम जीव। कौन से जीव? आदिम जीव। जो सबसे ऊपर वाला आपको चित्र दिख रहा है ये आदिम जीव है। कौन से जीव है? आदिम जीव। कुछ जीव समूहों की शारीरिक संरचना में प्राचीन काल से लेकर आज तक कोई खास परिवर्तन नहीं हुआ है, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम आदिम जीव कहते हैं। कुछ जीव ऐसे हैं जिनकी शारीरिक संरचना में प्राचीन काल से लेकर आज वर्तमान तक कोई खासा परिवर्तन देखने को नहीं मिलता, उन्हें क्या कहते हैं? आदिम जीव कहते हैं। देखो आपके सामने जो चित्र दिख रहे हैं ये क्या है? ये आदिम जीव है। पहला देखो जैसे ये चिंपांजी, दूसरा ये देखो आपका जो बाघ, है ना, ये आपका बंदर, ये आज से प्राचीन समय में जैसे थे वैसे के वैसे आज भी देखने को हमें मिलते हैं। तो ये कौन से जीव है? आदिम जीव। फिर बात करूं उन्नत जीव या उच्च जीव, तो कुछ जीव समूहों की कुछ जीव समूहों की शारीरिक संरचना में पर्याप्त परिवर्तन दिखाई देते हैं। कुछ जीव समूहों की शारीरिक संरचना में हमें बहुत ज्यादा क्या देखने को मिलता है? परिवर्तन देखने को मिलता है। उन्हें कहते हैं हम उन्नत जीव। क्या कहते हैं? उन्नत जीव। जैसे बात करूं मैं मानव की, तो ये तो देखो प्रारंभिक रूप है आदिम जीव का, लेकिन धीरे धीरे इसमें विकास होते हुआ और आज हम क्या देख रहे हैं, जिस मानव को देख रहे हैं वो अपने आप में एक उन्नत अथवा उच्च जीव है। क्योंकि आज से अगर मैं बात करूं कि पांच हजार वर्ष पूर्व, है ना, पांच हजार वर्ष पूर्व क्या मानव इसी रूप में था? तो मानव इस रूप में नहीं था, उसका कुछ अलग रूप हमें देखने को मिलता था। तो जैव विकास की अवधारणा के आधार पर हमने जीवों के कितने प्रकार पढ़े प्यारे बच्चों? दो प्रकार, एक आदिम जीव और एक उन्नत जीव। आदिम जीव यानी आज से प्राचीन काल से लेकर आज तक वैसे जीव जिनकी शारीरिक संरचना में कुछ खास परिवर्तन देखने को नहीं मिला, वो है आदिम जीव। और उन्नत जीव तो वे जीव समूह जिनकी शारीरिक संरचना में प्राचीन काल से लेकर आज तक बहुत ज्यादा परिवर्तन देखने को मिलता है, उन्हें हम कहते हैं उन्नत जीव। उसमें से आपका जो मानव है वो एक उन्नत जीव का उदाहरण है। ठीक, आगे बात करूं वर्गीकरण समूहों की पदानुक्रमित संरचना। वर्गीकरण समूहों की पदानुक्रमित संरचना, देखिए इसका मतलब क्या है। तो अर्नेस्ट हेकल और रॉबर्ट व्हिटेकर, ये दो व्यक्ति थे, और कोल वॉर्स, कितने व्यक्ति है? तीन। अर्नेस्ट हेकेल, रॉबर्ट व्हिटेकर और कोल वॉर्स नामक जैव वैज्ञानिकों ने सारे सजीवों को जगत यानी किंगडम नामक बड़े वर्गों में विभाजित करने का प्रयास किया। यानी ये जो तीन वैज्ञानिक थे, इन तीन वैज्ञानिकों ने संपूर्ण जीवों को, सारे सजीवों को एक बहुत बड़ी कैटेगरी किसमें, जगत के अंदर वर्गीकृत किया। किसमें वर्गीकृत किया कि दुनिया में जितने भी जीव हैं वो सब क्या है, वो सब एक कैटेगरी जगत के अंदर शामिल है। कौन सी कैटेगरी के अंदर? जगत यानी किंगडम के अंदर शामिल है। देखें दुनिया में जितने भी जीव हैं वो सब कौन सी कैटेगरी में है? जगत यानी कि किंगडम में। ठीक है, किंगडम के अंदर सारे फाइलम यानी सारे जंतु भी हैं और डिवीजन यानी कि सारे पादप भी हैं। जगत के अंदर सारे जंतु जगत के जीव भी हैं और सारे padap jagat के भी जीव है। जगत को फिर किसमें बांटा? वर्ग में, वर्ग यानी क्लास में।
क्लास को फिर किसमें बांटा? गण में, गण यानी कि ऑर्डर में। गण को किसमें बांटा? कुल में, कुल यानी फैमिली में। फैमिली को किसमें बांटा? वंश में यानी कि जीनस में। और वंश को किसमें बांटा? जाति में यानी कि स्पीसीज में। आ गया समझ में? इनके अनुसार दुनिया के सारे सजीव है उनको सबसे पहले उन्होंने कौन सी कैटेगरी में रखा? जगत यानी कि किंगडम में, जिसमें सारे जंतु भी शामिल हैं और सारे आपके पादप भी शामिल हैं। फिर इसने जगत को किस, किसमें बांटा? वर्ग यानी कि क्लास में। क्लास को किसमें बांटा? गण में। गण को किसमें बांटा? कुल में। कुल को किसमें बांटा? वंश में। और वंश को किसमें बांटा? जाति में यानी कि स्पीसीज में। ये किसका वर्गीकरण है? अर्नेस्ट हैकल, रॉबर्ट व्हिटेकर और कॉर्ल वॉस का। ये तीन जैव वैज्ञानिक थे जिन्होंने संपूर्ण सजीवों को जगत नामक एक बहुत बड़े वर्ग में विभाजित किया और फिर इनकी अलग अलग क्या बनाई, इनकी अलग अलग कैटेगरी बनाई। आगे बात करूं मैं जीव जगत का, जीव जगत का सबसे महत्वपूर्ण वर्गीकरण। ये सबसे महत्वपूर्ण है, आपको सभी को बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। तो जीव जगत को हम मेनली पांच कैटेगरी के अंदर बांटते हैं। कितनी कैटेगरी में? पांच कैटेगरी में। पहला है मोनेरा जगत, दूसरा है प्रोटिस्टा जगत, तीसरा है फंजाई जगत, चौथा है प्लांटी जगत और पांचवा है आपका एनिमेलिया जगत। कितने हैं? पांच प्रकार है। जीव जगत को हमने कितनी कैटेगरी में बांटा है? पांच कैटेगरी में। मेरे साथ साथ आप भी बोलते जाओ। पहला है आपका मोनेरा जगत। कौन सा जगत? मोनेरा जगत। दूसरा है आपका प्रोटिस्टा जगत। कौन सा जगत? प्रोटिस्टा जगत। तीसरा है आपका फंजाई जगत। कौन सा जगत? फंजाई जगत। चौथा है आपका प्लांटी जगत। चौथा है आपका प्लांटी जगत। पांचवा है आपका एनिमेलिया जगत। कौन सा है? एनिमेलिया जगत है। इन पांच बड़ी कैटेगरी में हमने संपूर्ण जीव जगत अथवा प्राणी जगत को बांटा है। चलिए अब बारी बारी से हम एक एक का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले बात कर रहे हैं हम मोनेरा जगत की। तो मोनेरा जगत से पहले हमें यह जानना जरूरी है कि प्रोके, प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव क्या होते हैं और यूकैरियोटिक कोशिका वाले जीव क्या होते हैं। आप इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर ले, परीक्षा में हर बार प्रश्न पूछा जाएगा। प्रोकैरियोटिक जीव और यूकैरियोटिक जीवों के अंदर अंतर क्या है। तो देखें, सबसे पहला अंतर, प्रोकैरियोटिक जीवों के अंदर अविकसित केंद्रक होता है। क्या होता है? जो केंद्रक होता है, जो न्यूक्लियस होता है, वो अविकसित होता है। यूकैरियोटिक के अंदर जो केंद्रक होता है वो पूर्ण विकसित होता है। पहला अंतर, प्रोकैरियोटिक के अंदर केंद्रक अविकसित होता है, यूकैरियोटिक के अंदर केंद्रक पूर्ण विकसित होता है। प्रोकैरियोटिक ये आदिम कोशिकाएं हैं। कैसी कोशिका है? आदिम कोशिकाएं, यानी प्राचीन काल से लेकर आज तक इनमें कुछ ज्यादा परिवर्तन देखने को नहीं मिला। यूकैरियोटिक कोशिका कौन सी है? सुविकसित कोशिका है। कौन सी कोशिका है? ये आपकी सुविकसित कोशिका है।
ठीक है। तीसरा अंतर, प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर जो आपका कोशिका द्रव्य होता है वो पूर्ण कोशिका के अंदर फैला होता है। किसमें फैला होता है? पूर्ण कोशिका के अंदर फैला होता है। जबकि यूकैरियोटिक के अंदर कोशिका और कोशिका कला के बीच में एक सीमित जगह के अंदर आपका कोशिका द्रव्य रहता है। अगला महत्वपूर्ण अंतर, सबसे महत्वपूर्ण, केंद्रक कला और केंद्रिका, ये दोनों प्रोकैरियोटिक के अंदर अनुपस्थित होती है। केंद्रक कला और केंद्रिका ये दोनों प्रोकैरियोटिक जीनों में अनुपस्थित होती है, लेकिन यूकैरियोटिक के अंदर केंद्रक कला और केंद्रिका दोनों ही क्या होती है? उपस्थित होती है। अगला अंतर आपका, अगला अंतर है कि प्रोकैरियोटिक जीवों में गोल्जी उपकरण, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका, लवक और माइटोकॉन्ड्रिया ये सब क्या होते हैं? अनुपस्थित होते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु, कई बार परीक्षा में पूछा जाएगा कि क्या प्रोकैरियोटिक जीवों में माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होता है अथवा नहीं होता, तो आप कहेंगे कि प्रोकैरियोटिक जो कि आदिम जीव है उनमें माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है, लेकिन यूकैरियोटिक जो कि आपके विकसित जीव हैं उनमें गोल्जी उपकरण, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका, लवक, माइटोकॉन्ड्रिया ये सब उपस्थित होते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो लवक हैं, लवक जिसे हम प्लेस्टिड भी कहते हैं, क्या कहते हैं? प्लेस्टिड भी कहते हैं, ये केवल और केवल पादप में पाए जाते हैं, ये जंतुओं के अंदर पाए नहीं जाते हैं। ठीक। अगला अंतर आपका कि प्रकाश संश्लेषण क्रोमेटोफोर में होता है। जो प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं उनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्रोमेटोफोर में होती है, जबकि यूकैरियोटिक में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया padap कोशिका के हरित लवक में होती है। कहां पर होती है? padap कोशिका के हरित लवक यानी क्लोरोफिल में होती है। प्रोकैरियोटिक के अंदर जो रिक्तिका है वो अनुपस्थित होती है, एब्सेंट होती है, लेकिन यूकैरियोटिक में रिक्तिका क्या होती है? उपस्थित होती है। फिर प्रोकैरियोटिक के अंदर सूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता है। प्रोकैरियोटिक के अंदर सूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता, लेकिन यूकैरियोटिक के अंदर सूत्री कोशिका विभाजन होता है। प्रोकैरियोटिक की कोशिका भित्ति काफी पतली होती है, लेकिन यूकैरियोटिक जीवों की जो कोशिका भित्ति है वो काफी मोटी होती है। तो दोनों के अंदर अंतर हो गया, ये आपको अच्छे से याद रखना है। एक बार फिर से रिवाइज कर लो। प्रोकैरियोटिक के अंदर केंद्रक अविकसित होता है या पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता। यूकैरियोटिक में केंद्रक पूर्ण रूप से विकसित होता है। फिर आगे अगला अंतर, प्रोकैरियोटिक आदिम कोशिकाएं हैं, यूकैरियोटिक सुविकसित कोशिकाएं हैं। प्रोकैरियोटिक में कोशिका द्रव्य पूर्ण कोशिका में फैला रहता है, यूकैरियोटिक में ऐसा नहीं होता है।
प्रोकैरियोटिक में केंद्रक कला और केंद्रिका दोनों अनुपस्थित होती है। यूकैरियोटिक में केंद्रक कला और केंद्रक दोनों ही मौजूद होती है, केंद्रिका दोनों मौजूद होते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बिंदु है, आपसे कई बार परीक्षा में पूछा जाएगा। गोल्जी उपकरण, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका, लवक और माइटोकॉन्ड्रिया, ये सब अनुपस्थित होते हैं प्रोकैरियोटिक में, लेकिन यूकैरियोटिक में ये सारे मौजूद होते हैं। प्रोकैरियोटिक में प्रकाश संश्लेषण क्रोमेटोफोर में होता है, यूकैरियोटिक में हरित लवक में होता है। प्रोकैरियोटिक में रिक्तिका अनुपस्थित होती है, यूकैरियोटिक में रिक्तिका मौजूद होती है। प्रोकैरियोटिक में सूत्री कोशिका विभाजन नहीं होता, यूकैरियोटिक में होता है। प्रोकैरियोटिक में कोशिका विभाजन, कोशिका भित्ति पतली होती है, यूकैरियोटिक में कोशिका भित्ति मोटी होती है। ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। आगे बात करें सबसे पहले मोनेरा जगत की। किसकी बात करते हैं? मोनेरा जगत की। देखो मोनेरा जगत के जो जीव है उनके लक्षण क्या है, ये आपको अच्छे से याद होने चाहिए, परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा। पहला लक्षण है कि इन जीवों में संगठित केंद्रक और कोशिकांग दोनों ही नहीं होते हैं। यानी ये कौन से जीव हो गए? प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव हो गए। क्यों? क्योंकि इनके अंदर केंद्रक भी संगठित नहीं होता और कोशिकांग भी पूर्ण रूप से संगठित यानी एक प्रॉपर स्ट्रक्चर के अंदर नहीं होते हैं। इनका शरीर बहुकोशिकीय नहीं होता है, यानी कि ये कौन से जीव हैं? ये आपके एक कोशिकीय जीव हैं। कौन से जीव हैं? एक कोशिकीय जीव है, यानी ये पूर्ण रूप से विकसित नहीं है। तो ये आपको हमेशा याद रखना है कि ये आपके बहुकोशिकीय जीव नहीं होते हैं, ये आपके बहुकोशिकीय जीव नहीं होते हैं। कुछ जीवों में कोशिका भित्ति पाई जाती है और कुछ जीवों के अंदर कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। फिर इनकी कोशिका कैसी है? प्रोकैरियोटिक कोशिका है। अभी मैंने बताया, यदि इनके अंदर केंद्रक पूर्ण रूप से विकसित नहीं है, इसका मतलब इनकी कोशिका कैसी है? प्रोकैरियोटिक कोशिका है। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। ये स्वयंपोषी और विषमपोषी दोनों ही हो सकते हैं। स्वयंपोषी का मतलब ये जीव अपना भोजन खुद भी बना सकते हैं और अपने भोजन के लिए दूसरों पर भी निर्भर रह सकते हैं। आया समझ में? स्वयंपोषी का मतलब क्या है? स्वयंपोषी का मतलब है कि ये अपना भोजन खुद बना सकते हैं, और विषमपोषी का मतलब क्या है कि ये अपने भोजन के लिए क्या करेंगे? दूसरों पर निर्भर रहेंगे, दूसरों पर निर्भर रहेंगे। तो इसका मतलब कि जो मोनेरा जगत के जीव हैं वो स्वयंपोषी भी हो सकते हैं और विषमपोषी भी हो सकते हैं। बात करूं मैं उदाहरण की, जीवाणु यानी बैक्टीरिया, नीलहरित शैवाल, आपकी काई नीलहरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा, ये आपके मोनेरा जगत के सबसे महत्वपूर्ण जीव हैं। देखो फिर से रिवाइज करो, फिर से रिवाइज करो, जितना आप रिवाइज करोगे उतना आपको फायदा होगा। यहाँ आपको क्या याद रखना है कि ये प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव हैं। पहला बिंदु क्या याद रखना है? प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि इसके अंदर केंद्रक और कोशिकांग पूर्ण रूप से विकसित नहीं होते हैं।
दूसरा अंतर कहां पता लग जाएगा कि इनका शरीर बहुकोशिकीय नहीं होता है। इनके अंदर कोशिका भित्ति स्पष्ट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, और ये स्वयं पोषी भी हो सकते हैं और विषम पोषी भी हो सकते हैं। ये आपकी विशेषता होगी मोनेरा जगत के जीवों की। किसकी विशेषता होगी? मोनेरा जगत के जीवों की विशेषता हो गई। ठीक, आगे बात करूं, दूसरा है आपका प्रोटिस्टा जगत। कौन सा जगत? वो है आपका प्रोटिस्टा जगत। देखें प्रोटिस्टा जगत के लक्षण की बात करें तो इस जगत के जो जीव हैं वो एक कोशिकी भी हो सकते हैं और यूकैरियोटिक होते हैं। कैसे होते हैं? एक कोशिकी भी हो सकते हैं और यूकैरियोटिक भी हो सकते हैं। इस जगत के जो जीव हैं वो एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक होते हैं। कुछ जीवों में गमन के लिए सीलिया और फ्लैजेला नामक संरचना पाई जाती है। कुछ जीवों में गति के लिए सीलिया और फ्लैजेला नामक संरचना पाई जाती है। साथ ही साथ ये भी स्वयंपोषी और विषमपोषी दोनों ही हो सकते हैं। तो महत्वपूर्ण लक्षण क्या है कि ये एक कोशिकीय होते हैं और यूकैरियोटिक होते हैं। इनमें गमन के लिए सीलिया और फ्लैजेला नामक संरचना पाई जाती है। ये स्वयंपोषी और विषमपोषी दोनों हो सकते हैं। जैसे एक कोशिकीय शैवाल, डाई एटम, डाई एटम का मतलब है कि द्विपरमाणु वाले जीव, द्विपरमाणु या द्विनाभिक वाले जीव, ठीक है। और आपका प्रोटोजोआ, ये क्या है? ये आपके प्रोटिस्टा जगत के जीव हैं। ये आप याद रखेंगे, प्रोटोजोआ आपके प्रोटिस्टा जगत का जीव है। तो बिल्कुल सरल है, तीन विशेषता याद रखनी है, एक कोशिकीय और यूकैरियोटिक, गमन के लिए सीलिया और फ्लैजेला नामक संरचना, और स्वयं पोषी और विषम पोषी दोनों ये हो सकते हैं। उदाहरण की बात करूं, एक कोशिकीय शैवाल, डाइएटम और प्रोटोजोआ। आगे बात करें फंजाई जगत, फंजाई या कवक जगत, ठीक है। देखो इसके लक्षण क्या है, ये विषमपोषी यूकैरियोटिक जीव होते हैं। विषमपोषी मतलब अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं। ये कैसे होते हैं? मर्तजीवी, यानी ये अपने भोजन के रूप में सड़े गले कार्बनिक पदार्थों का सेवन करते हैं। ये क्या करते हैं? अपने पोषण यानी भोजन के रूप में सड़े गले हुए कार्बनिक पदार्थों का सेवन करते हैं। इनमें से कई जीव बहुकोशिकीय क्षमता वाले होते हैं। ज्यादातर जीव कैसे होते हैं? बहुकोशिकीय होते हैं। फिर फंजाई अथवा कवक में काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी हुई कोशिका भित्ति पाई जाती है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि फंजाई या जो कवक होते हैं उनकी जो कोशिका भित्ति है वो किसकी बनी होती है? वो बनी होती है काइटिन नामक जटिल शर्करा की। किसकी बनी होती है? काइटिन नामक जटिल शर्करा की। उदाहरण की बात करूं, यीस्ट और मशरूम, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है।
यीस्ट और मशरूम। तो आपको क्या लक्षण याद रखना है? विषमपोषी और यूकेरियोटिक जीव होते हैं। कैसे होते हैं? मृतजीवी, यानी अपने भोजन के लिए सड़े गले हुए मृत जीवों पर निर्भर करते हैं। ज्यादातर जीव इनमें बहुकोशिकीय होते हैं और इनकी जो कोशिका भित्ति है वो काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी होती है। किसकी बनी होती है? काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी होती है। अगला है आपका फंजाई जगत के अंदर एक महत्वपूर्ण शब्द आता है सहजीविता। क्या आता है? सहजीविता। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में पूछा जाएगा कि सहजीविता से आप क्या समझते हैं। तो सहजीविता का मतलब क्या है कि जो कवक होते हैं उनकी कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल यानी साइनोबैक्टीरिया के साथ स्थायी अंतर संबंध बनाती है, जिसे कहते हैं सहजीविता। कवकों की कुछ जो प्रजातियां होती है वो नीले हरे शैवाल यानी साइनोबैक्टीरिया के साथ स्थायी अंतर संबंध बनाती है और उनके साथ मिलकर रहती है। इस गुण को कहते हैं सहजीविता। क्या कहते हैं? सहजीविता कहते हैं कि कवक की कुछ प्रजातियां नील हरित शैवाल साइनोबैक्टीरिया के साथ स्थायी अंतर संबंध रिलेशन बनाती है और उनके साथ पाई जाती है, उसे कहते हैं सहजीविता। ऐसे सहजीवी जीवों को हम क्या कहते हैं? लाइकेन कहते हैं। ऐसे जो सहजीवी जीव होते हैं जो आपस में अंतर संबंध के जरिए एक साथ रहते हैं उन्हें हम लाइकेन कहते हैं। और ये लाइकेन पेड़ पौधों की चालों पर रंगीन धब्बों के रूप में दिखाई देते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। ये जो लाइकेन होते हैं ये पेड़ पौधों की चालों पर रंगीन धब्बों के रूप में नजर आते हैं अथवा दिखाई देते हैं। ठीक, आगे बढ़े प्लांटी जगत यानी कि प्लांटी किंगडम। प्लांटी जगत का मतलब क्या है, जिसे हम वनस्पति जगत भी कहते हैं। तो इसके लक्षण क्या है? इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, मतलब ये कैसे हैं? बहुकोशिकीय और यूकेरियोटिक हैं, क्योंकि कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? यूकेरियोटिक में पाई जाती है। तो प्लांटी जगत के जो जीव हैं उनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, इसका मतलब ये बहुकोशिकीय है और आपके यूकेरियोटिक हैं। ये कैसे हैं? स्वयं पोषी है, क्योंकि देखो वनस्पति जगत है, इसमें सारी वनस्पति मौजूद है, इसका मतलब ये विषमपोषी है, सॉरी समपोषी है। कैसे हैं? स्वयं पोषी है। और स्वयं पोषी होने के कारण ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा क्लोरोफिल का उपयोग करके अपना भोजन आसानी से बना लेते हैं। ये कैसे जीव हैं? स्वयं पोषी, और ये प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल का उपयोग करते हैं और अपना भोजन खुद बनाते हैं। ठीक, इस वर्ग में सभी हरे पेड़ पौधों को रखा जाता है। जितने भी हरे पेड़ पौधे हैं उन सभी हरे पेड़ पौधों को किसमें रखा जाता है? आपके प्लांटी जगत के अंदर रखा जाता है। तो आपको क्या विशेषता याद रखनी है कि इसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, यानी कि बहुकोशिकीय है और यूकेरियोटिक है। कैसे हैं? स्वयंपोषी, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन खुद बनाते हैं और जितने भी हरे पेड़ पौधे हैं वो सब इस जगत के अंदर आते हैं।
आगे बात करो एनिमेलिया जगत की, यानी कि जीव जगत की या जंतु जगत की। तो देखें इस जगत को हम प्राणी जगत भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राणी जगत। और इसका जो उपसमूह है, सब कैटेगरी है, उसको हम कहते हैं फाइलम। क्या कहते हैं? फाइलम। यानी कि एनिमेलिया का दूसरा नाम क्या है? प्राणी जगत। और प्राणी जगत का उपसमूह वो है आपका फाइलम। क्या है? फाइलम। अब इसके लक्षण क्या है देखो, तो इसके लक्षण है इस जीव में सभी यूकेरियोटिक जीव, सभी बहुकोशिकीय जीव और सभी विषमपोषी जीवों को रखा गया है। कौन कौन से, क्या क्या विशेषता है? सभी यूकेरियोटिक, सभी बहुकोशिकीय और सभी विषमपोषी। इनकी कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। ये आपको विशेष याद रखना है, क्योंकि कोशिका भित्ति केवल और केवल किसमें पाई जाती है? यूकेरियोटिक जीवों के अंदर, पादप के अंदर कोशिका भित्ति पाई जाती है। जंतुओं में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। और ज्यादातर जो जंतु हैं वो कैसे होते हैं? चलायमान यानी गतिमान, एक जगह से दूसरी जगह गति करके वो पहुंचते हैं। तो ये इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है। यूकेरियोटिक है, बहुकोशिकीय है, विषमपोषी है। विषमपोषी मतलब अपने भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं। फिर इनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती और ये जंतु कैसे होते हैं? गतिमान। उदाहरण आपके सामने है, जैसे कि हाथी, शेर, मेंढक, ये चूजा दिख रहा है, बिल्ली दिख रही है, ये चिड़िया दिख रही है, ये आपके जो भी गिलहरी या छिपकली दिख रही है, ये जितने भी जीव है वो सब जंतु जगत के क्या है? उदाहरण है। आगे देखो जीवधारी का वर्गीकरण, इसको यहाँ पर हमने फिर से एक चार्ट के जरिए समझाया है। सबसे पहले हमने जीवधारी को दो भागों में बांटा था, एक प्रोकैरियोटिक जीव और एक आपके यूकेरियोटिक जीव। कौन से जीव? एक आपके प्रोकैरियोटिक जीव और दूसरे आपके यूकेरियोटिक जीव। प्रोकैरियोटिक में केवल और केवल एक कोशिकीय जीव आते हैं। कौन से जीव आते हैं? एक कोशिकीय जीव, जिनका शरीर केवल और केवल एक कोशिका से मिलकर बना होता है। और उनमें केवल आपका एक था, वो था आपका मोनेरा जगत के जीव। किसके जीव थे? मोनेरा जगत के जो जीव हैं वो आपके प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव हैं और उनमें केवल और केवल एक कोशिका देखने को मिलती है। दूसरा वर्गीकरण हमने देखा यूकेरियोटिक कोशिका। कौन सा? यूकेरियोटिक कोशिका वाले जीव। इनको हमने फिर से दो भागों में बांटा, यूकेरियोटिक में फिर से एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव। तो यूकेरियोटिक के अंदर जो एक कोशिकीय थे वो थे आपके प्रोटिस्टा जगत के जीव। कौन से जीव थे? प्रोटिस्टा जगत के जीव। बात करो बहुकोशिकीय जीवों की, इसको हमने फिर से दो कैटेगरी में बांटा, एक कोशिका भित्ति सहित जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है और दूसरे कोशिका भित्ति रहित जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। अब कोशिका भित्ति जिनमें नहीं पाई जाती वो कौन से हैं? तो वो है आपके एनिमेलिया जगत के जीव, यानी कि जंतु जगत के जीव।
जंतु जगत के जीवों में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। ये होते हैं बहुकोशिकीय, लेकिन इनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती। फिर बात करो कोशिका भित्ति सहित, जिनमें बहुकोशिकीय भी है और कोशिका भित्ति भी पाई जाती है। इसको भी हमने दो भागों में बांटा, एक प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव और दूसरा प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले जीव। प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव कौन से थे? सारे प्लांटी जगत यानी कि वनस्पति जगत के जो जीव थे, किसके जीव? वनस्पति जगत के जो जीव थे वो आपके प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव हैं और उनमें कोशिका भित्ति भी पाई जाती है। फिर बात करो फंजाई की, तो ये प्रकाश संश्लेषण तो नहीं करते लेकिन इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो आज की क्लास में हमने क्या देखा, वर्गीकरण क्या होता है, और हमने जीवों के वर्गीकरण के जो पांच भाग हैं, जो हमने पांच जगत के अंदर जीवों का वर्गीकरण किया है, उस वर्गीकरण को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, जिसमें हमने सबसे पहले पढ़े था आपका मोनेरा जगत। कौन सा जगत? मोनेरा जगत। दूसरा हमने पढ़ा था प्रोटिस्टा जगत। कौन सा जगत? प्रोटिस्टा जगत। तीसरा हमने पढ़ा था वो था आपका प्लांटी जगत। चौथा हमने पढ़ा फंजाई जगत। पांचवा हमने पढ़ा वो पढ़ा आपका एनिमेलिया जगत। उम्मीद करता हूं आज की क्लास में जो हमने ये वर्गीकरण पढ़ा है ये आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।